चलिए बच्चो स्वागत आप सबका CL Carrier Academy के online platform पे मैं आपको analogy पढ़ा रहा था analogy में मैं आपको एक part पढ़ा चुका हूँ जिसमें मैंने आपको number वाले question कराये थे मैं आपको दूसरा part पढ़ाते में जा रहा था जिसमें से मैं आपको 13 question करवा चुका हूँ उसके आगे की question आपन करेंगे आए मैंने आपको बताये था आपको जब alphabet वाले question करने हो जिसमें ABCD लिखे हो तो सबसे पहले आपको क्या आना चाहिए भाई सबसे पहले आपको alphabet की rank आने चाहिए, alphabet की reverse रेंक आने चाहिए और coding, decoding के कुछ pattern आपको पता होने चाहिए तब ही आप question कर सकते हो और जिस तरह से आपको पता है कि analogy में क्या होता है analogy में सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि जो relation इन दोनों में, वह relation आपन यहां पर लगा के answer निकालते हैं तो सबसे पहले आपन इन दोनों का relation निकालेंगे और मैंने आपको समझाया था कि अगर दोनों तरफ के action अलग अलग होते हैं तो आपन क्या करते हैं shifting model लगा के देखते हैं shifting model लगाने के लिए आप क्या कर दीजिए रेंक देखे देख लीजिए आपको अगर उदर नहीं समझ में आ रहा है तो आपको इदर लिखके दिखा देता हूं यह लिखा गया है क्या करिए भाई रेंक देखे देख लीजिए इसकी कितनी रेंक है 13 इसकी 11 इसकी 17 इसकी 15 इसके कितनी है भाई 12 14 16 और कितनी है 18 तो सबसे पहले मैंने आपको बोला था कि सबसे पहले आपने इससे पूछेंगे कि पहला अक्सर जादा पास किसके है तो पहला अक्सर जादा पास किसके है पहले कि 13 से 12 कैसे आ सकता है माइनस 1 ग्यारा से चोदा कैसे आ सकता है भाई, कितना जोड की आएगा प्लस तीन करने पे आएगा, सतरा से सोला कैसे आ सकता है माइनस एक, पंदरा से एठारा कैसे आ सकता है, प्लस तीन इसका मुल क्या पेटन चल रहा है, माइनस एक, प्लस तीन माइनस एक प्लस थीं वही pattern आपन यहाँ पे लगा देंगे लेकिन क्या करना है आपको तो इससे यह निकालना था इसका अगर आपको उल्टा आना है तो आपको क्या करना पड़ेगा जहाँ जहाँ माइनस था वहाँ पे प्लस कर दीजिए पका तो यहाँ पे सबसे पहले क्या था यह दे रखा है आपको उल्टा निकालना है तो क्या करिए सबसे पहले अक्सर से पहला अक्सर आएगा यहाँ पे माइनस एक था तो उल्टा जाएंगे तो प्लस एक कर देंगे एक जोड़ेंगे तो कितना आजाएगा? 24 में जोड़ेंगे? 25 अब देख लिजी 25में इस एक कम करेंगे तो 24 आएगा. उल्टा चलतेबिए गारे तो आपको मायनस करना था, इदर जाएंगे तो आपन क्या करेंगे, यहां पे पलस दे रखा है तो यहां पे क्या करिए माइनस 22 में से 3 माइनस करें कितना आ जाएगा भाई 19 और 3 कितना आएगा 22 आएगा तो क्या जाएगा S आजाएगा आप देख लिजिए इतना करते ही आप अंसर बता सकते हैं आप का अंसर यह आने वाला है आप चेक भी कर सकते हैं से चलिए यहां पे आएए यहां पे प्लस एक करिए क्या आएगा यू यहां पे माइनस 3 करिए कितना आएगा 28 में से 3 माइनस करें कितना बचेगा वाई 23 यह आप का अंसर होना चाहिए यह आप का अंसर दे रखा है मैंने ऐसे क्यों बता है क्योंकि अगर मैं option से check करता तो बोट time लगता अगर मैं यहां से यहां पर जाके कहीं पर plus कर रहा हूं तो अगर मेरे को वापिस इसी जगा आना है तो क्या करना पड़ेगा minus करना पड़ेगा तो same pattern मैंने यहां पर लगाया जो मैं इधर से इधर जा रहा था तो plus minus 1 plus 3 minus 1 plus 3 कर रहा था तो मैं उल्टा हूँ तो क्या करना प्लस 1 minus 3 plus 1 minus 3 करके मेरा answer दे दूँगा बिल्कुल असा क्यूशन है इसे क्यूशन एक्जाम में एकसर पूछे जाते चलिए अगले क्यूशन की तरफ चलते क्यूशन नमर 15 देख लिजिए करने की कोशिस करिया आप क्या कर सकते बड़े असान सा क्यूशन है सबसे पहले आपन देखेंगे कि जो pattern यहां पे लग रहा वोई pattern यहां पे लगाएंगे तो अपने में सबसे पहले यहां पे just pattern देखना ना पड़े क्या pattern लाग रहा है तो सबसे पहले आपन देखें क्या दोनों तरफ अक्त्रा से म। कर देखें यहाँ पे सी है इधर भी सी है एकस है एकस है ए है ए है ए है है ए स्टारी आ अक्सर एक जैसे गर दोलसों तिरह टो दोंब आपक्सर एक जैसे हैं तोमें क्या करना पड़ेगा अपने और करना पड़ेगा ऑर्रести यह मैं पताए थो आ आपने कुछ नहीं किया आपने इसको आदा आदा करके उल्टा कर दिया अगर आपको ऐसे नहीं दिख रहा तो ऐसे देख लीजिए आपने क्या किया इसको आदे में बांटा और इसको उल्टा कर दिया इसको C, X, E लिख दिया फिर इस आधे भाग को भी क्या कर दिया उलटा कर दिया तो यहां पे भी आपको यह करना है छै है तो 6 को 3 3 के बाग में बांट के उलटा कर दीजिए तो आईए यहां पे बांटिए यहां पर क्या लिखना पड़ेगा O, R, E और यहाँ पे S, E, D आपका अंसर आजाएगा जो जहाँ पे भी लिखाओ है O, R, E, S, E, D यह B option में आपका अंसर आपके सामने है तो याद रखिए अगर दोनों तरफ के अक्षर एक जैसे तो अपना arrangement करते हैं मैं आपको arrangement coding, decoding में सीखा के भी आया था के arrangement में बिल्कुल उल्टा भी हो सकता है आदा आदा उल्टा भी हो सकता है यह question देखते हैं आपको पता चल गया देखिए C, X, E लिखाओ है यहाँ पे क्या था? X, E, C था तो इससे यह कैसे आ सकता है? क्या करना पड़ेगा आपको? बिल्कुल विवर्स करना पड़ेगा आदा करके तो आपका answer आएगा चलिए अगले question के तरफ बढ़ते है question number 16 यह भी बड़ा प्यारा question है बड़ा अच्छा question क्या करेंगे? गोर से सुनते वे जाईए सबसे पहले चेक करेंगे कि pattern कौन सा लगना है? अगर सारे लेटर सेम है वहिए तो क्या करने वाले है अपन? आपन arrangement करने वाले है तो देखे टी और यहाँ पे कहाँ पे है यहाँ पे सबसे last में था last के दोनों अक्सरों को ऐसे लिख दिया और पहले letter को कहां पे लेके गई? सबसे last में लेके गए तो यहाँ पर भी यही करना है सबसे पहले आपको O और P को ऐसे लिखना है पहले later को सबसे last में लेके जाएए यह आपका answer आजाएगा O, P, T आपका answer है वो ही कहानी है आपको arrangement करना हाना चाहिए आपको देखना हाना चाहिए arrangement कैसे किया गया है अगर arrangement नहीं लगता है तो shifting लगाते shifting नहीं लगता है तो अपन पेर later लगा के देखते चलिए अगले question की तरफ बढ़ते हैं बड़ा अच्छा question है आपको answer देना है क्या answer देंगे आप देखते ही answer दे सकते हैं वैसे तो ऐसे question एक्जाम में आते हैं तो अपन देखते ही answer दे सकते हैं कुछ लोग यह करना ही कोसिस करेंगे करके भी देख सकते हैं कोई गुराई नहीं है इसकी और इसकी rank में फरक है क्यों है क्यों कोई इधर B है इधर B नहीं है क्यों नहीं है भाई पी दे रखाए इधर ओ है इधर ओ नहीं है इसका लोग सारे लेटर सेम नहीं है तो अपने को अर्रेंजमेंट तो नहीं करना है अपन क्या करने वाले अर्रेंजमेंट नहीं कर सकते तो अगर अर्रेंजमेंट नहीं कर सकते तो अपने क्या करना के देखेंगे तो क्या करना पड़ेगा रेंक देनी पड़ेगी आईए दीजिए कितनी रेंक है इसकी चार इसकी इक्किस इसकी तेरा इसकी दो इसकी कितनी रेंक है दो इसकी पंदरा चोदा और कितनी चार आप करने की कोशिस करिए आईए आप करने की कोशिस करेंगे चार स 2 तो 2 माइनस करके लियाएंगे लेकिन 21 से 15 नहीं आएगा 13 से 14 आजाएगा 2 से 4 आने में भी दिक्कत आएगी किशन में हो सकता आपको थोड़ी मुस्किल हो लेकिन अब डारेक्ट आंसर कैसे दे सकते हैं यहाँ पे पहला और लास्ट वाला अक्सर क्या है यहाँ पे पहला अ लास्ट वाला अक्सर बढ़ा तो एक ही ऑपसन ऐसा है जिसमें पहला और लास्ट वाला अक्सर बढ़ा यहाँ पर थोड़ा गलती से लिख दिया गया यह बीब बढ़ा होना चाहिए था दोनों तरफ के जो लेटर आस पास वाले वह बड़े हैं आप रहें के देखें पिटल है वाकिस मौल ऐसे क्यूसर बीपूछ ली जाता है तो आपको ध्यान रखना है इनका हूं चलिए क्यूसर नमर 18 करने कोसिस करिए क्या करेंगे चलिए क्या करेंगे भई बिलकुल असान से चीज़ है आप अगर देखेंगे गोर से देखें लाश्ट के दोनों लेटर सेम है ए और टी यहां पे भी last में AOT दे रखा है तो यहां पे भी क्या आने वाला है AOT आने वाला है और हर option में last में AOT दे रखा है इससे question नहीं होने वाला है irieकर पहले लेटर से होगा देखें बी से सी केसे आसकता है एक जोड के तो किसमें एक जोड़ों की एफ आ जाए किसमा एक जोड़ा जा रहीमें तो आपका आँस्तिंगर में बेढ़ यहां पाईर अपकी किसे लेटर इसा होई पहले कि आप देखेंगे कि लास्ट वाले दोनों लेटर हर जगह क्या है सेम है तो यहां पर भी वह आने वाला था यह आपका इस क्यूशन का अंसर आगया है अपने अगले क्यूशन की तरफ बढ़ते हैं मैं जल्दी जल्दी इसलिए करा रहा हूं क्योंकि मेरे काफी सारे होगा तो बोट टाइम लग जाएगा चलिए यह वाला क्यूशन यह भी काफी अच्छा क्यूशन है सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले आपने देखेंगे क्या दोलों तरफ के लेटर से हमें क्योंकि जो पैटर्न यहां लगएगा वोई पैटर्न तो यहां लगाना है क्या हो रहा है यहां पर अरेंजमेंट हो रहा है अरेंजमेंट कैसे हो रहा है आपको देखते ही पता चल रहा है कि अरेंजमेंट मैं बिल्कुल कैसे करता जा रहा हूँ उल्टा करता जा रहा हूँ क्योंकि यह सबसे लास्ट वाले लेटर है वो सबसे पहले सेकिंड लास् इसने नम्मर पर, तो मैं बिल्कुल उल्टा करता हो जा रहा हूं, तो आपको यहां पर भी क्या करना पड़ेगा आगे चल के इनको भी उल्टा कर देजिए, क्या आएगा, पी आएगा फिर ए फिर आर पिर टी में चले बिलाज़ आसांज प्रशन है क्या करेंगे करके देख लीजिए दोनों तरफ क अक्षर क्या है अलाग अलाग rij अगर आप गोड़ से देख लिखेंगे तो दोनों तरफ क्या है अलाग अलाग क्योंकि जो pattern यहां लगेगा वोई pattern यहां लगाना है ना कोई pair letter हो रहा है आपको नजर आ रहा होगा बड़ा दूर दूर है जो letter दे रहा है वो बड़े क्या है दूर दूर है तो core से देखते हैं यह क्या करेंगे अपन rank देंगे कितनी rank दो कितनी rank तीन कितनी rank चार सतरा सोला पंदरा पका हुए देखत यह बिलकुल अच्छा pattern वाला question है क्योंकि देखें यहां पर rank बढ़ती भी जारी है और यहां पर कम होती भी जारी है तो क्या करना पड़ेगा इसका मतलब हर जगा बराबर नंबर जुड़ रहा होगा क्योंकि यहां पर एक एक से बढ़ रहा है और यहां पर एक एक से क्या हो रहा है कम हो रहा है तो पंदरा, तेरा, ग्यारा मतलब मैंने विसम संख्या जोड़ी है, तो यहां पर भी करके देख लिए पांच में कितना जोड़ी है, पंदरा, पांच और पंदरा कितना होता है, बीस होता है, फिर छे, छे और तेरा कितना होता है, गुनिस होता है, आईए साथ, साथ, और ग क्षर क्या थे अलग लग थे अगर दोनों तरफ के अक्षर अलग लग होंगे तो अपने उख क्या करना पड़ेगा शिफ्टिंग लगाने पड़ेगी आईए किस्टन नमर 20 हो चुका है किस्टन नमर 21 पर आजाए काफी किस्टन लेकर आए हूं मैं आप अब भी देख लीजी बी का पेर क्या होता है जल्दी बोलिए वाई होता है आर का पेर आई एका पेर क्या होता है आर और एंड का एम यह आपको अप्शन नमर सेकेंड में दे रखा आप बिलकुल आसानी से बता सकते हैं यह चीजे तब आएगी जब आप ज्यादा से को दिया जाए तो आप क्या करोंगे बाहार आओंगे क्योंकि आपको जिंदा बचना होता है आप कोसिस करोंगे कम से कम अभी आप अगर बेरोजगारी से मर रहे हो तो आप कोसिस करिए बाहर निकलने की बाहर तभी निकलोंग जब पढ़ना पड़ेगा सोट कर मत ढूंड देखते ही पता चल रहा है कितना कितना जोड़ा गया एक एक जोड़ा गया है तो यहां पे भी एक जोड़ दीजिए L में एक जोड़ गोगाएगा M और Y में एक जोड़ गोगाएगा Z M और Z आपका अंसर आ जाएगा बच्चों वाला परसंद था भाई rank दे लीजिए rank ही क्यों दे रहा हूं कि दोरों तरफ के लेटर अलाग अलागे अगर सेम होते क्या कर देते हैं अरेंजमेंट लगा लेते कितनी रंग 11 इसकी कतनी रंक 13 इसकी कितनी रंक 6 इसकी 12 इसकी भी 12 और इसकी झोड़ना पड़े दो तो मैंने प्लस-1 किया माईनस किया प्लस-2 किया ये लगाके देख लीजी 18 में एक जोड़ी है यूपी है में से MINUS करेंग손 एक जोड़ें कितना जाएगा 21 क्या यह उप्सन में दे रखा है अगर यह उप्सन में दे रखा है तो आपका आंसर आगया है यही पैटर्न आपको फोलो करते में जाना है चलिए क्यूसर नमर तइस हो चुका है क्यूसर नमर चोईस पर आईए बिल्कुल आसान सा प्रशन है क्या कर सकते हैं देखते हैं पता चल जाएगा एडिया क्योंकि दोनों तो देखें ए भी है ए है टी है टी है टी है ए डी सेम दे रखा है लेकिन गोर से देखते हैं यह आया कहां से सुरुआत में ए कहां पर ए यहां पर दे रखा है तो ए टी डी इसको तो मैंने सेम लिखा है इसका लास्ट के चार अक्सर से हम लिखने है तो यहाँ पर जो लास्ट के चार अक्सर है उसे हम लिख दीजिए R E C T क्योंकि जो pattern यहां लगा वो यहां लगेगा फिर पहले तीन अक्सर U N D उनको भी सेम लिखा है अदला बतली नहीं किया मतलम मैंने उल्टा सुल्टा नहीं किया बस उठा उठा के लिखा है लास्ट के चार अक्सर पहले लिखे हैं पहले वाले तीन अक्सर बाद में लिखे हैं तो यहाँ पर भी पहले वाले तीन अक्सर बाद में लिख दीजिए C.O.R. ये किस option में दे रखा है देख लीजिए आप आपको ये R.E.C.T.C.O.R. लास्ट option में दे रखा है आपका answer बिलकुल आसान सी चीज़े कर सकते हैं एक्जाम में आए हुए question है आप confusion ना हो इसके लिए मैं आपको करवा रहा हूँ question नमर 25 पर आजाई है बच्चो वाला प्रसनल आराम से कर सकते हैं कैसे करेंगे दोनों तरफ के लेटर सेम है तो देखे क्या था जैड और एक दे रखा है तो मैंने क्या क्या है जो A और Z दे रखा था उसको उल्टा कर दिया B और Y को उल्टा कर दिया क्या आगया Y और B तो से यह लो भाई यह जैड आया Y आया वाई आया बी आया पर एक्जाम में आपको इतना टाइम नहीं कि आप यह करने बैठो आपको दिमाग में डारेक्ट सोचना पड़ेगा क्या हुआ है और आपको डारेक्ट करना आना चाहिए इसलिए मैं आपको उतनी चीज़ें बता रह है वो डारेक्ट आनसर देदेगा इसकी रेंक दो इसकी रेंक तीन इसकी चार इसकी नो यह देखे कितने प्यार है भाई यह चार प्यार है और यह कितने प्यार है पांच प्यार है आईए 5 में 6 जोड़ के देख लीजिए क्योंकि यहाँ पे पहले 2 जोड़ा ता 6 जोड़ा ता 5 और 6 11 होता है F और K अंसर में नहीं इसका नहीं तरीका तो नहीं लगएगा अगर जोड़ने से बात नहीं बने तो आप आराम से बता सकते है 2 का स्केर कितना 4, 3 का स्केर कितना 9, 4 का स्केर कितना 16, 5 का स्केर 25, P और Y आपका अंसर आजाएगा ऐसा प्रसन भी पूछा जाता है बड़ा अच्छा प्रसन है एक्जाम में पूछा जाता है तो आप इसको भी देख लीजिए, ऐसे क्यूशन भी आ जाते है यह तब कर पाऊंगे जब आपकी देखने की छमता थोड़ी अच्छी होगी देखते में जाई यह चीज़ोंगा आए क्यूशन नमर 26 हो चुका है क्यूशन नमर 27 पर आजाईए क्या करेंगे दोनों तरफ के लेटर तो अलग अलग है और दो एक के भी पास तो दो से दो पर जाएंगे तो कुछ होगा नि तो अपने क्या करना पड़ेगा एक से दो पर जाना पड़ेगा जब मैं एक से दो पर जाऊंगा तो क्या हो जाएगा एक से दो पर जाएंगे तो एक जोड़ना पड़ेगा 26 से 25 पर जाएंगे तो एक कम करना पड़ेगा 2 से 3 पर जाओं तो एक जोड़ना पड़ेगा मतलब एक जोड़ रहा हूं एक कम कर रहा हूं एक जोड़ रहा हूं आपको चीजे डारेक्ट देखनी आनी चीए आपको कोई बताएगा नहीं आपको चीजे डारेक्ट देखनी आ वह आजाएगा तो एन यू ओ आपका अंसर होना चीह ए आपका अंसर है यह चीज़े आपको औरल करनी आने जी बिलकुल आसान-असान क्यूशन थे क्यूशन नमर अठाई सापके सामने पेस है आप करने कोसिश करिए क्या आंसर आएगा क्या करेंगे रेंक देंगे कुछ भी नहीं समझाता है तो किसका सारा लेना है रेंक का सारा लेना है क्योंकि दोनों तरफ के अक्सर क्या है अलग अलग है अगर दोनों तरफ के अक्सर अलग अलग है और लिए इसका महें हो सकता है हर जगे सेम लेटर हो तो 2 15 पर जाने के लिए तेरा जोड़ना पड़ेगा चार के सातर बीज पर जाने के लिए टेरा और तेरा हो तो होता है। चलिए तो same कान ही यहां पर करेंगे तो देखीये 6 में 13 जोड़ेंगे तो 6 और 13 कितना होता है वाई 19 होता है एक ही option बचा है answer आ जाएगा 8 और 13 होता है 11 और 13 24 होता है, sorry hai 24, 12 और 13 कितना होता है 25 होता है कांसरा जाएगा बिल्कुल अलाम से कर सकते बच्पों वाली चीजए आए क्यूस्सा नमबर इस अठाइस तक ओचुकके क्यूस्सानमर गुनत्तीस पर आजईए किया जा सकता है नो तरफ के लेटर क्या है सेम है अगर दोनों तरफ के लेटर सेम है तो अपन क्या करने वाले है अरेंजमेंट करने वाले और देखते ही पता चल रहा है और आई यह कहां से आया है इसको मैंने उल्टा किया है फिर क्या किया है C और H को उल्टा करके रिखा है तो इनको उल्टा कर दीजिए ELB और फिर इन दोनों को उल्टा करके लिखेंगे अपन A और T ELB AT ELB AT आपका अंदर आज़ा है कि C अपसर मेरो कैसे आइडिया लगा कि दोनों तरफ के लेटर सेम है अगर दोनों तरफ के लेटर सेम है तो अपने को क्या करना पड़ेगा अपने को अरेंजमेंट करना पड़ेगा चलिए अगले प्रसंट की तरफ आते हैं क्यूशन नमर 30 आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर चलिए क्या करने वाले है क्या दोनों तरफ के लेटर सेम है क्या दोनों तरफ के लेटर तो सेम नहीं है लेकिन थोड़ा गोर से देखेंगे तो आपको देखते ही पता चल जाएगा पेर लेटर का खेल चल रहा है आईए एका पेर लेटर क्या होता है जैड एफ का यू के का पी पी का के यह मेरे को कैस T, याद करवाए था मैंने आपको चली, क्या होता है T, L का पेर क्या होता है O, I, Q का पेर क्या होता है J, पुर्क्वीन, J यह आपका अंसर आना चीए B option आपको दे रखा है B आपका अंसर कोशिश करते वे जाई है, आगे बढ़ते वे जाते है चली, question number 31 बिल्कुल अच्छा सा question है आप अराम से देख सकते है दोनों तरफ के लेटर से हमें ऐसे question बड़े confuse करते है M, U, G, G, U, M अपन सोच ही नहीं पाते है कि दोनों तरफ के लेटर से हमें मैंने इसको जश्ट उल्टा किया है M, U, G, G, U, M लिखा है तो इसको जश्ट उल्टा कर दीजिए कुछ लोग confuse हो जाएगे यहाँ पे 3-3 है, यहाँ पे 4 है आपको confuse होना की ज़रूरत नहीं है आपको क्या करना है आपको सिरफ देखते वे जाना है हो क्या रहा है क्या pattern लग रहा है चलिए, क्यूषन नमबर 32 पर आते है यह बड़ा प्यारा क्यूषन है एक्जाम में पूछे जाना वले कि रहा है रो बड़ा अच्छा क्यूषन है गोर से देखते उल्ए इसमें हर जवे कुस्षन मारक है यहाँ पे भी यहाँ पे भी यहाँ पर भी यहाँ पर भी मैंने आपको जब अलब्पाव.8 सीरीज पढ़ाई थी, तो मैंने आपको जब यहाँ यह remains बता है कि हर जगे कुशन मारक आता है, तो आपकों आस पास के अक्सरों के बीच का अक्सर डूनाते है, यह एक है, यह पाँच है, एक और पाँच के ब बीच में क्या होता है चार दोनों तर्फ के बराबर डी आना चीए यह 8 उन CBS 6 और 10 के बीच में क्या होता हुआ हूँ क्या ऑना चीए IANmisti इसा उप्सन दे रिखना है हाँ दे रिखना आपको पहले ही बताया था अगर बीच में हर जगे क्युस्टन मार को तो आपन बीच के अक्सर को देखने ही कोसिज करेंगे आपका अंसर अजाए चलिए क्युस्टन नमर 32 तो हो गया है लास्ट परसन आपके सामने आपका जो सेशन चल रहा है उसका इस वाले पार्ट का लास्ट परसन आपके सामने है चलिए करके देखिए क्या करेंगे देखते ही बताया जा सकता है क्या बताया जा सकता है भाई तो X का pair के है? C, Z का pair A, G का pair T तो D का pair क्या हो ख़ग mosquitoes जल् edgy भूले D का pair, W, O का pair, L, G का pair, T आपका answer है बिलकुल आसान सी चीज है तो आपको आज के lecture से क्या सरी है मिला ए के आपको सबसे पहले pattern पता होना चाहिए दोनों तरफ के letter से हम है और आपको ये बीच वाला जो किस्टन मैंने भी बता है ऐसा किस्टन अगर आपके सामने आ जाता है जो किस्टन नमर 32 अपने किया था तो आपन क्या करते है अगर हर जगा किस्टन मार्क होता है तो आस पास के लेटर के बीच वाला अक्सर देखते है आपका अंसर आजाएगा आज के लिए इतना है I hope आपको समझ में आया होगा तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करिए लाइक करिए आज के लिए इतना है धन्यवाद ठीक है